वकर्यूशन के वारे वहां पुर्णूशन के भाएन। प्रटा दिया था अब हमारा next topic है characteristics of solution solution क्या characteristics होते हैं इसके बारे हम पढ़ेंगे जैसे मैं पीछे बताया दें solution दूप चीज़ से बना होता है एक होता है salute इन दोनों का mixture जब होता है तो क्या बनता है solution अब इन दोनों का mixture होता है हो क्या होता है homogeneous homogeneous होता है homogeneous मिक्षर में मिक्षर में आते हैं ठीक है solution क्या होता है homogeneous homogeneous के बारे भी मैंने बताया था homogeneous क्या होता है जिनका जिनमें salute completely dissolved हो जाए और उनका जो composition हो हर direction से से मूत्रा और smarts हर direction से इती जैसा दिखे पानी में चीनी मिला दें पानी में नमक मिला दें यह सब क्या होता है homogeneous होते हैं या यह सब दरूश्चन होते हैं ठीक है थे चारफन मेंぬस्ते होगे प्यूर बाटर है तो उसे नहीं सब्सक्राइब इसके बारे में जानते हैं पहला क्या होता है हूं जिसका मिक्षर होता है किसका मिक्षर सब्सक्राइब का तो कि यह देखे नहीं क्या राएं विक जैसे हमें पानी रहें सब्सक्राइब इसमय है विला देखे इस दार्ट देखें कहीं से भी देखेंगे तो हम में क्या लीए तो सेम कंपोजिशन देखेंगे तो सेम विजीबिल्टी देखेंगे ठीक है अगला, शबोंट पार्टिकल साइज चैनल नाट इस सीग बाई नेके डाई, चैनल हम पानी में सुगर गणा गते हैं, तो क्या हम सुगर को देख पाते हैं नेके डाई से, मैं ही देखते हैं, हमें तो थूड़ा कलर चेह देखता है, कोई यहां था है था मिपए नीस अविए हैं इससे भी स्मावर होते हैं इन से चोटे साइज में के इसा पार्टिकल पाए जाते हैं या कैसे सब्सक्राइब स्वेटर नहीं होते हैं जब कुछ टैन्क तक हम सुगर में वाटम वाटम मिला जाते हैं जब सलूशन बन जाता है लम्बे टैंक तक शोड़ ज़ते हैं तो वह स्वेट जाता है नहीं तो शेटल नहीं होते हैं एक बार मिक्स हो जाने के बाद क्या हो जाता है तो उनको फिल्टर से मतलब यह सुँखका ब्रसे अलब सकटे हैं ठीक है अगला एक रोसलूशन क्लियर एंड ट्रांसपेरेंट रोते हैं क्लियर रोता है यह घृता है ट्रांसपेरेंट और मिक्शिन उड़ वाटर या शूगर या साल्भ क्यों होता है यह इस पास उस पर हम देख सकते हैं यह च्छिल स्कैटर नहीं करता है कि कोई बीम आफ लाइट जाली यह सोर्स ऑफ लाइट टार्च आप रहे हैं कि यहां से लाइट सजा लिए कोई सलुशन यहां पड़ा हुआ खीक है सलुशन पड़ा देखिया रगवी स्कैटर मन्तब यहसे डारीशन में जाने रहतने हो तो यह ऊतना नहीं होता है इसके solution के इसको आप अच्छे से नोड कर लिजेगा पुरुसता भी है ठीक है next हमारा है solution में हम दूर चीज़ पढ़ेंगे एक होता है saturated solution एक होता है unsaturated solution क्या होता है मतलब कि मतलब कि कितना ज्यादा से ज्यादा पार्टिकुम किसी साल्वेंट में डिजॉल हो जाए वही बताता है saturation को जैसे मानते हैं कि 100 ml हम पानी लिए उसमें 35 ग्राम या 20 ग्राम तक सलूट डिजॉल हो जा रहा है सुगर्यास मैक्सिमम हम 20 ग्राम तक या 30 ग्राम तक अगर सुगर्यास साल्व को डिजॉल पर देते हैं तो वह हमारा क्या होगा एक saturation solution उसके ऊपर हम डाने तो डिजॉल नहीं होगा तो हमाना 30 मान कितना डिजॉल गड़ा है वही हमारा क्या बताएगा saturation solution और unsaturation solution क्या होता है जिसमें less than the maximum amount of solute has been dissolved is called unsaturated solution जिसे कोई solvent लिए इसमें चालीज ग्राम चीनगी मिला दें और इसमें 20 ग्राम डिजॉल्व और 20 ग्राम पड़ा होगा बॉटम पे तो हमारा solution कैसे लिखे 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 unsaturated solution तो यह होता है saturation और unsaturation में difference ठीक है तो आप इसे नोट कर लो अच्छे से ठीक है और नेक्स हमारे टॉफिक है इसको हम आपको नेक्स क्लास में बताएंगे पुड़ा स्पीड श्लो चल दा है मेरे में किया जाएगा कोई जल्दी नहीं है तो करूं बताएंगे साविबिल्टी और साविबिल्टी की बारे में उसके फैक्टर एक्टिंग के बारे में बताऊंगा तक आप इसे अच्छे से नोट कर लो और जो डाउप होगा उनसे पूर सकते ह जाएगे कैं थैंक्यू आप नएस तो